अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बच्चों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज जो हम ग्रामर के बारे में पढ़ेंगे तो वो हम पढ़ेंगे कलमा की किस्में। जैसे कि पीछे मैंने आपको बताया था, कलमा की छः किस्में हैं। कौन कौन सी हैं वो? वो हैं इसम, ज़मीर, सिफ़त, फ़ेल, मुतल्लिक फ़ेल, हुरफ़। तो ये जो छः किस्में हैं, इन्हीं को हम एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले हमारा आ जाता है इसम, यानी कि नाउन। अब कहता है कि इसम वो कलमा है जो किसी शख्स या चीज़ का नाम हो, जैसे मस्जिद, मंदिर, लड़का, किताब, मोहन, गंगा वगैरह। यानी कि अगर हम कहें इंग्लिश में इसको तो ये कहेंगे a noun is the name of a person, place or a thing. अब वो पर्सन प्लेस कुछ भी हो सकती है, यही जैसे मैंने कहा मंदिर, लड़का, कुर्सी, जम्मू, कुछ भी जो भी आप लिखेंगे वो हो जाता है हमारा यानी नाउन यानी इसम। तो नेक्स्ट हमारा जो है वो क्या है? ज़मीर। अब ज़मीर क्या होता है? ज़मीर कहा जाता है परनाउन को। किसको कहा जाता है? परनाउन को कहा जाता है। यानी ज़मीर वो कलमा है जो किसी इसम की जगह बोला जाए, जैसे वो, तुम, मैं। इसी प्रोनाउन को अगर हम इंग्लिश में कहते हैं तो क्या कहते हैं? कहते हैं pronoun are words used in place of nouns. They have exactly the same uses as nouns. यानी कि उसकी वही इस्तेमाल होते हैं जो नाउन के होते हैं। We use pronouns as we do not keep repeating names. यानी नाउन जो भी हम बोलते हैं, यानी लड़का बोलते हैं तो किसी का नाम हम बोलते हैं, जैसे राम श्याम या आरिफ, गुलाम फातिमा, जो भी बोलते हैं हम, तो वो बार बार रिपीट नहीं करते हैं। हम जब अपनी प्रोनाउंसिएशन में करते हैं उसको हम ही शी वगैरह जो भी आते हैं, दे वगैरह, वो हम करते हैं। इसी तरह यहाँ भी है, ज़मीर जो है वो कलमा है जो किसी इसम की जगह बोला जाए। यानी इसम क्या था? नाउन था, वो कलमा जो किसी शख्स, चीज़ या जगह की जगह के लिए हम बोलते हैं। यानी लड़के का इस्तेमाल अगर हमने किया है तो हम किसी लड़के का नाम लेंगे, आरिफ बोलेंगे या महबूब बोलेंगे, तो किसी का नाम भी लेंगे तो बार बार हम वो नाम नहीं लेंगे, बल्कि हम कहेंगे उसने कहा, वो बोल रहा था, समथिंग ऐसे यूज़ करते हैं हम, तो उसको क्या कहा जाता है? ज़मीर कहा जाता है। नेक्स्ट है सिफ़त।
अब सिफत वो कलमा है जो किसी इसम की हालत या कैफियत ज़ाहिर करे, जैसे सुरख, सफ़ेद, बड़ा, छोटा वगैरह, बहुत कुछ, जिसको हम के इंग्लिश में क्या कहते हैं? एडजेक्टिव। और कहते हैं an adjective is the word that describes or qualifies a noun or a pronoun or add something to its meanings. कि हम कुछ ऐड करते हैं उसकी मीनिंग, उसका सिफत बनाने के लिए, उसकी हालत या कैफियत बताते हैं। तो जैसे हम कहते हैं मैंने कहा, सॉरी मैंने ये कुर्सी बड़ी है, या आसमान नीला है, हम्म, अंडा सफ़ेद है, दूध सफ़ेद है। इनमें ये जो सफ़ेद आ जाता है या नीला आ गया या बड़ा आ गया, वो जो है बड़ी या बड़ा आ गया, वो क्या, वो सब क्या आ जाती हैं? सिफत आ जाती हैं। वो क्या होती हैं? सिफत होती हैं। तो नेक्स्ट हमारा है फ़ेल। फ़ेल को हम क्या कहते हैं? वर्ब कहते हैं। वो कलमा है जिससे किसी शख्स या चीज़ का काम ज़ाहिर हो और इसमें कोई ना कोई ज़माना पाया जाए। जैसे मैंने कहा खेलता है, पढ़ेगा, आता है, मारेगा वगैरह। यानी कि हमें बताया गया है कि इसमें कोई ना कोई ज़माना पाया जाता है। तो इंग्लिश में इसको हम ऐसे ही कहेंगे, A verb is a word that says something about a noun or a pronoun. Verb are of two kinds. एक तो हमें ट्रांसिटिव होते हैं, ट्रांसिटिव वर्ब्स होते हैं और एक इंट्रांसिटिव वर्ब्स होते हैं। ये तो इंग्लिश की बात है, लेकिन यहाँ हम उर्दू की बात करेंगे तो मैं आपको छोटा ही बताऊंगी, क्योंकि वो कलमा है जिससे जिससे किसी शख्स या चीज़ का काम ज़ाहिर हो, यानी वो जो काम कर रहा है, जैसे खेलना, लिखना, पढ़ना, ये जो काम है वो ज़ाहिर हो रहे हैं किसी इंसान के काम करने से, और उसमें कोई ना कोई ज़माना पाया जाता है। ज़माना क्या होता है? अब ज़माना होता है जैसे गुज़रा हुआ ज़माना यानी पास्ट, प्रेजेंट यानी हाल, और मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर। तो ये ज़माने का भी उसमें हाँ आना चाहिए हमें। तो यही वो कहता है कि फ़ेल जो है वो कलमा है जिससे किसी शख्स या चीज़ का काम ज़ाहिर हो। एक तो काम ज़ाहिर होना चाहिए, दूसरा क्या कहता है कि को, उसमें कोई ना कोई ज़माना पाया जाए। यानी मैंने कहा, कब कहा पता नहीं कब कहा, कहा था। खेल खेलता है, यानी प्रेजेंट बता रहा है कि वो खेल रहा है या खेलता है। पढ़ेगा, कब पढ़ेगा हमें नहीं मालूम है कब पढ़ेगा। आता है, हाँ वो आता है यानी कि प्रेजेंट बता रहा है। मारेगा, मारेगा कब मारेगा, किसको मारेगा हमें नहीं पता है, लेकिन मारेगा वो, यानी वो भी मारे जो है वो भी काम में ज़ाहिर हो रहा है, तो किसी बंदे का काम बता रहा है। खेलना जो है वो भी काम बता रहा है। कह कहा उसने यानी कहना जो है वो भी है। आता है यानी वो आ रहा है तो वो भी काम है। और दूसरा ये है कि हमें ज़माने का पता भी है और गा से पता चल रहा है। मतलब आगे नेक्स्ट जो है वो है मुतल्लिक फ़ेल यानी एडवर्ब। अब मतले मुतल्लिक फ़ेल है क्या, सबसे पहले तो हमें ये देखना है। मुतल्लिक फ़ेल वो कलमा है जो फ़ेल या सिफत के साथ आकर इसके मैनी में इजाफ़ा करे। किसके साथ आके इजाफ़ा करे? फ़ेल या सिफत के साथ आके इजाफ़ा करे। जैसे लता अच्छा नाचती है, वो बहुत हंसा, गीदड़ तेज़ भागता है। इन मिसालों में अच्छा, बहुत, तेज़ मुतल्लिक फ़ेल हैं। मुतल्लिक फ़ेल को हम क्या कहते हैं? एडवर्ब कहते हैं। ठीक है, तो इंग्लिश में हम इसको ऐसे ही कहेंगे, An adverb is a word that modifies the meaning of a verb or an adjective or another verb. यही कहते हैं। जैसे हम इसको मॉडिफाई करते हैं, I walk fast, he looks very happy, he run very fast. तो इसको वर्ब भी मॉडिफाई हो गया है, एडजेक्टिव भी मॉडिफाई हो गया है और एडवर्ब भी हमने बताया है। तो लेकिन ये यही बता रहा है कि फ़ेल जो है, मुतल्लिक फ़ेल जो है वो क्या है, वो कलमा है जो फ़ेल या सिफत के साथ आकर इसके मैनी में इजाफ़ा करे। अब लता है तो वो वर्ब आ गई है, अच्छा नाचती है तो वो क्या आ गया, सिफत आ गया है। हम्म तो दो चीज़ें उसने ऐड की हैं तभी जाके हमारा सेंटेंस जो है वो पूरा हुआ है और हमें मतलब भी समझ में आया है। तो इसको एडवर्ब को क्या कहते हैं, मुतल्लिक फ़ेल कहते हैं। आगे है हुर्फ। अब हुर्फ जो है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, उसको इंग्लिश में कहते हैं प्रीपोजिशन। क्या कहते हो आप? प्रीपोजिशन जो हम कहते हैं, प्रेपोजिशन भी इसको कहते हैं कुछ लोग। अब हुर्फ है, हुर्फ वो कलमा है जो ना इसम हो ना ज़मीर हो। क्या हो? ना जो ना इसम हो ना ज़मीर हो ना सिफत हो और ना फ़ेल या मुतलिक फ़ेल हो, यानी कोई भी ना हो, बल्कि सिर्फ दो जुमलों या कलमात को बाहम मिलाए, यानी अक्सर मिलाता रहे दो जुमलों को या दो कलमात को, या इनमें कोई तल्लक पैदा करे, या इनमें कोई तल्लक पैदा करे। दुकान पर मुलाज़म काम कर रहा था, उसने बड़ी कोशिश की मगर कामयाब ना हुआ, दो जुमलों को इसने मिला दिया। किताब का वरक फट गया, कमरे में कमरे में मेज़ है, इन जुमलों में जो है पर, मगर, का, में, हुर्फ, ये जितने भी हैं ये क्या हैं, ये।